और ये कलाई का उपयोग किया, फ्लिक किया ऑन साइड में स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, 4 रन। वहां backward square leg boundary line पर फील्डर था, लेकिन उनके ठीक सामने टप्पा खाया और फिर गेंद स्पिन हो गई और उसको चकमा दे गई 4 रन के लिए।
ये दबाव है धमेका प्रसाद, बचने गए लेग स्टंप पे हाफ वॉली और देखिए किस तरीके से कलाइयों का इस्तेमाल किया, गेंदबाज की गति का इस्तेमाल और थोड़ा सा आगे निकल गए नुवन कुलसेकरा। Welcome boundary. Over की पहली गेंद पे चौका आता है तो आप एक बड़े ओवर की तरफ देखते हैं। धमेका जानते हैं
141 और इस बार थोड़ी short of length, back foot पर जाकर पुल किया 4 रन के लिए स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ। बढ़िया तरीके से पुल किया, गेंद की लेंथ को बहुत जल्दी पहचान लिया, बैकफुट पर गए, स्ट्रोक के लिए जगह बना ली, टाइमिंग बहुत ही शानदार, बल्ले के बीचों बीच से लगी और 4 रन।
ये दोनों बल्लेबाज एक दूसरे के साथ बल्लेबाजी करना पसंद करते हैं। शॉर्ट पिच गेंद थी, बहुत जल्दी गेंद की लंबाई को वहां पे पड़ा yusuf pathan ने और चौका चढ़ा। मिड ऑफ का खिलाड़ी 30 यार्ड के दायरे के अंदर है तो जानते थे, क्योंकि आप उनको अगर हाथ खोलने का मौका देगा तो यही परिणाम होगा। अनअकैडमी क्रैकिंग सिक्स, yuvraj singh खतरनाक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए।
इसी का मैं जिक्र कर रहा था कि इन बॉलर को वो शिकार बनाएंगे, इनको निशाना बनाएंगे। दर्शकों में खुशियां छा गई हैं, दर्शक आंदोलित नजर आ रहे हैं। और जैसे ही मैं मौका मिला, ये ऊंची बैकलिफ्ट और बल्ले का क्या स्विंग है जिसका मनिंदर भी जिक्र कर रहे थे और ब्रायन lara ने भी जिस स्विंग की प्रशंसा की, ये ऑफ साइड में एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से बढ़िया छक्का, गजब का सिक्सर। ये short of length back foot पर जाकर पुल किया ऑन साइड में और ये छक्का, अनअकैडमी क्रैकिंग सिक्स। हालांकि बाउंड्री लाइन पर फील्डर खड़ा था, उसके हाथों से छिटकने के बाद बाउंड्री लाइन पार कर गई 6 रन के लिए।
क्या ये Betway.net moment of the match हो सकता है? बाउंड्री लाइन पे धीमी गति की गेंद थी, मौका था वहां पे yusuf pathan, उतनी बढ़िया टाइमिंग नहीं, लेकिन अंत में जयसिंह वहां पे मौजूद, गेंद हाथ से छटक के सीमा रेखा के बाहर। मौका था जानते हैं, लेकिन वो मौका जो है वो 6 रन में तब्दील हुआ। दबाव वापस बॉलर और श्रीलंका लेजेंड्स के खेमे में। गैप में खेला, पहली गेंद पे मिलेगा चौका। चतुराई से ये शॉट खेला yusuf pathan द्वारा, शफल कर गए थे पहले ही ऑफ स्टंप की तरफ और अंतिम समय पे बल्ले का मुंह मोड़ा, क्योंकि जानते थे कि फाइनल का खिलाड़ी जो है वो 30 यार्ड के दायरे के अंदर है। बढ़िया बल्लेबाजी।
ये पिछले क्रम पर आने के बाद जिस बहादुरी के साथ खेलते हैं, ऐसा मौके के वो अभ्यास।
सो उन ओवर्स की भरपाई करना चाहते थे। क्या बढ़िया शॉट, और ये बाउंड्री। एक समय मुझे लगा कि ये 6 हो जाएगा, लेकिन बैट का देखिए कितनी बेहतरीन तरीके से टाइम कर दिया था बॉलर के सर के ऊपर से। अब इसका फायदा उठाना बहुत जरूरी है। आहा, और फिर उसी पोज में खड़े रहे फोटोग्राफर्स के लिए कि खींच ले जितनी तस्वीरें आपने खींचनी है।
बिल्कुल, धमिका प्रसाद की गेंदबाजी रास आ रही है yuvraj singh को।
इस बार जोरदार शॉट, अनअकैडमी क्रैकिंग 6, बारी yusuf pathan की। और यही बात हम सोच रहे थे कि पहली बॉल पर बाउंड्री ले ली, इस ओवर के बाद केवल 4 ही ओवर बचेंगे, क्या उसका फायदा उठाएंगे? और yusuf pathan ने जवाब दिया बिल्कुल, क्योंकि अब तो तेजी से रन बनाने की जरूरत है, क्योंकि कम से कम 180 रन बनाने ही चाहिए श्रीलंका लेजेंड्स को अगर दबाव में डालना है, क्योंकि ये फाइनल मैच है। आप 180 बनाते हैं तो कुछ दबाव होगा, लेकिन अगर 160 तक सीमित रह जाती है आपकी पारी तो फिर थोड़ी सी परेशानी हो सकती है।
लीजिए एक और Unacademy cracking six. Boundary rope की क्या जरूरत है, अगर आप इतने बड़े सिक्स लगाएंगे तो ये तो दर्शक दीर्घा में ही डाल दीजिए।
क्या बात है, ऐसा लग रहा है जैसे yusuf pathan एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शॉर्ट बॉल होगी और पहले ही तैयार थे ये शॉट खेलने के लिए, और बहुत वाकई बहुत लंबी हिट थी ये, क्राउड में गया ये 6, और इस 6 के साथ 50 रन की पार्टनरशिप भी इन दोनों के बीच पूरी हुई।
यॉर्कर ढूंढ रहे थे लेकिन ऑफ स्टंप के बाहर। चार और बेहतरीन इंप्रोवाइजेशन है ये yusuf pathan के द्वारा।
ये पहली बार है मैंने कोई ऐसा खराब एक्सप्रेशन नहीं देखा दिलशान के चेहरे पर, क्योंकि वही उनको कह के आए थे कि यॉर्कर लेंथ पर बॉलिंग करें, लेकिन yusuf pathan के पास उसका भी जवाब था। बढ़िया प्लेसमेंट की, बैट का फेस खोलकर खेल दिया, बॉल की स्पीड का इस्तेमाल किया, और फील्डर्स 30 यार्ड के दायरे के अंदर थे, शॉर्ट थर्ड मैन और शॉर्ट पॉइंट पर। और भारतीय डगआउट में देखिए कितनी खुशी
अंदर yusuf pathan को कोई फर्क नहीं पड़ता, अनअकैडमी क्रैकिंग सिक्स उनके बल्ले से।
और फ्लैट शॉट। एक समय ऐसा लगा था जैसे फील्डर के पास चली जाएगी, फील्डर को भी लगा कि ये मौका है यहां पर, लेकिन देखिए कितनी जोर से लगाई हुई ये शॉट थी। और इसी तरह के शॉट्स लगाने के जाने जाते हैं yusuf pathan. ओह, कोई मौका नहीं वहां के फील्डर के पास।
Down the ground, going, going, gone. Unacademy cracking six एक और yuvraj singh के बल्ले से। 150 का आंकड़ा पार कर गई है india legends, अब 151 रन स्कोर बोर्ड पे।
क्या बात है रमन, क्या मजा आ रहा है देख के, इतनी बढ़िया टाइमिंग। ये तो ऐसे शॉट्स खेल रहे हैं दोनों, हालांकि ये फाइनल है, कंपटीशन है, लेकिन कुछ खिलाड़ी मैदान पर फील्डर्स मौजूद होंगे जिनको मजा आ रहा होगा इस तरह की हिटिंग देख के। भारतीय खेमे में तो सभी को मजा आ रहा है।
उनके नाम 58 रन है।
फिलहाल तो yusuf pathan, लीजिए एक और अनअकैडमी क्रैकिंग सिक्स और इसी के साथ yusuf pathan के 50 रन पूरे, 158 पर 3 17 ओवर के बाद।